Hello friends, welcome on my YouTube channel Akhilesh sir academy. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे इंटरमीडिएट का शॉर्ट स्टोरी का फर्स्ट लेसन, जिसका नाम है the gold watch यानी सोने की घड़ी। इसमें राइटर एक व्यक्ति की कहानी बताएंगे आपको जिसका नाम रहता है शंकु। आ, उसकी गरीबी और मजबूरी और उसके मानसिक दशा का वर्णन किए हैं। शंकु एक्चुअली में एक चोर नहीं था, लेकिन उसकी गरीबी और कर्ज में डूबे रहने के कारण उसे उस इंजीनियर की घड़ी को चुरानी पड़ी। लेकिन उसका हृदय इसके लिए उसे सजेस्ट नहीं किया, तो उसने उस घड़ी को वापस उस इंजीनियर के मेज पर रख दिया। तो आइए इस चैप्टर का हम डिटेल में टेक्स्ट का अध्ययन करते हैं। देखिए, टेक्स्ट हमारे सामने लिखा है, as on many previous night, पिछली कई रातों की तरह, पिछली कई रातों की तरह Sanku could not get any sleep that night. Sanku उस रात भी नहीं सो सका। That night यानी उस रात, शंकु उस रात भी नहीं सो सका। He turned and tossed in his bed. Turn and tossed मतलब होता है करवटें बदलना। ये आपको जो दिख रहा है टर्न एंड टोस्ड, इसके मतलब होता है करवटें बदलना। ठीक है, तो ये करा है कि पिछली कई रातों की तरह शंकु उस रात भी नहीं सो सका। He turned and tossed in his bed, वह अपने बिस्तर में करवटें बदलता रहा। But it was no use, लेकिन इसका कोई फ़ायदा नहीं हुआ, इससे कोई काम नहीं बना। यानी कि वह सोचा करवटें बदलेंगे तो नींद आ जाएगी, लेकिन वह करवटें बदलता रहा, उसे लेकिन नींद नहीं आ रही थी। The more he thought, जितना अधिक वह विचार करता सोचता, the worse he felt, उतना ही बुरा वह महसूस करता। यानी कि जितना अधिक वह सोचता जाता उसकी चिंता उतनी ही अधिक बढ़ती जाती। ही क्लोज्ड his eyes, उसने अपने आँखों को बंद किया, and lay on his torn mat, और अपने टॉर्न मैट पर यानी कि फटी हुई चटाई पर लेट गया। ले मतलब होता है लेटना। इन द डार्कनेस, अंधकार में, यानी कि अंधकार में उसने अपने आंखों को बंद किया और अपने फटी हुई चटाई पर लेट गया। एंड एट, और फिर भी ही कुड सी, वह देख सकता था, it as clearly as during the day, दिन के समान क्लियरली साफ साफ, फिर भी वह दिन के समान साफ साफ देख सकता था। द डिजर्टेड ऑफिस रूम, करे कि वह ऑफिस का डिजर्टेड रूम यानी डिजर्टेड कमरा, करे कि वह ऑफिस का एकांत कमरा, डिजर्टेड मतलब होता है एकांत। व्हेन एवरी हैड गॉन, करे कि when every one had gone, जब प्रत्येक व्यक्ति बाहर चला जाता था, आउट फॉर रेस्ट, आराम करने के लिए, और फॉर लंच, या दोपहर के भोजन के लिए। कह रहे कि जब प्रत्येक व्यक्ति दोपहर के भोजन के लिए बाहर चला जाता था या आराम करने चला जाता था, the glass window was only partly closed, जो कांच की खिड़की थी वह केवल पार्टली क्लोज्ड, पार्टली मतलब होता है हाफ, यानी कि आधी ही बंद रहती थी। जो कांच की खिड़की थी वह केवल आधी ही बंद रहती थी। On one end of the table, कराए कि टेबल के एक साइड पर, इन साइड यानी अंदर, उस कमरे के अंदर एक टेबल था और उस टेबल के एक साइड पर वर अ फ्यू फैट वॉल्यूम्स, करे कि मोटी मोटी कुछ किताबें थी। वॉल्यूम्स मतलब होता है बुक्स, ठीक है, यानी कि मोटी मोटी कुछ किताबें थी। क्लियर। आगे देखिए बतला रहा है क्या कि at the other end a pen, an ink bottle and so forth, कराए कि और दूसरी तरफ एक पेन थी, एक स्याही की दवात थी और कुछ इसी प्रकार की वस्तुएं थी। एंड इन बिटवीन, और बीच में वाज अ Gold Watch, करे कि और बीच में एक सोने की घड़ी रखी हुई थी। देखिए लिखा है कि on one end of between, ठीक है, सॉरी, एंड इन बिटवीन, और बीच में वाज अ Gold Watch, एक सोने की घड़ी रखी हुई थी। With its gold chain placed on a book, with its gold chain, करा कि सोने की जंजीर से लगी हुई एक घड़ी थी, प्लेस्ड ऑन अ बुक, एक किताब पर पड़ी हुई थी। ठीक है, मैं लास्ट का फिर से बता देता हूँ। On one end of the table, inside, अंदर की तरफ टेबल पर वर फ्यू फैट वॉल्यूम्स, कुछ मोटी मोटी किताबें थी। एट द अदर एंड, और दूसरी तरफ a pen, an ink bottle, एक पेन थी, एक स्याही की दवा थी और कुछ इसी तरह की वस्तुएं थी। एंड इन बिटवीन, और बीच में was a gold watch with its chain, सोने की जंजीर से लगी हुई एक सोने की घड़ी थी, प्लेस्ड ऑन अ बुक, एक किताब पर रखी हुई थी। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, ओपन द विंडो, खिड़की को खोलो, and stretch out your hand, और अपने हाथ को स्ट्रेच करो, फैलाओ। अबाउट अ फुट, लगभग एक फुट फैलाओ। And you can pick it up, और आप उसे उठा सकते हैं। यानी कह रहा है कि जो खिड़की आधी बंद थी, आप उस खिड़की को पूरा खोलिए और अपने हाथ को लगभग एक फुट बढ़ाइए और आप उस घड़ी को उठा सकते हैं। Everyone is out for lunch, प्रत्येक व्यक्ति दोपहर के भोजन के लिए बाहर गया हुआ था। नो बडी विल नो, किसी को पता नहीं चलेगा। संकू रिमेंबर्ड हिज एफर्ट, संकू ने अपने प्रयासों को याद किया। हिज कवर्डाइस, अपने कायरता को याद किया। एंड हिज वैसिलेशन, और अपने हिचकिचाहट को याद किया। During the past few days, करे पिछले कई दिनों से वह अपने प्रयास, कायरता और हिचकिचाहट को याद किया।
He had never seen anyone there at that time, he had never seen, वह कभी नहीं देखा था, एनीवन किसी को, दियर वहाँ पर, एट that time उस समय, यानी वहाँ उस समय उसने किसी को नहीं देखा था। एंड एट और फिर भी, he had been afraid, sorry फिर भी ही हैड बीन अफ्रेड, वह डरा हुआ था। ही हैड ट्रेम्बल्ड, वह कांप रहा था। एंड फेल्ट ब्रीदलेस, और उसकी साँसें भी फूल रही थी, यानी कि बहुत जोर जोर से साँसें ले रहा था। That was why he had refrained, कह रहा है कि बस यही एक कारण था, बस यही एक कारण था कि रिफ्रेन वह खींच लेता था from taking the watch every time, यानी कि उस घड़ी को लेने से वह प्रत्येक समय अपने हाथ को वापस खींच लेता था। कह रहा है कि बस यही एक कारण था कि वो घड़ी को लेते समय वह अपने हाथ को पीछे खींच लेता था, यानी कि वह बहुत ज़्यादा डर जाता था, भयभीत हो जाता था, इसलिए वह घड़ी को लेने से पहले अपने हाथ को खींच लेता था। I hope आपको इतना क्लियर हुआ होगा। आइए आगे देखते हैं। It was not to do put it off any longer, कह रहा है कि अत्यधिक समय तक एनी लॉन्गर यानी टाल मटोल करने से कोई फ़ायदा नहीं है। वही कह रहा है कि और अत्यधिक समय तक टाल मटोल करने से कोई फ़ायदा नहीं है। If he thought any further, यदि वह एनी फर्दर कुछ और सोचता रहा, कह रहा है कि यदि वह कुछ और अधिक सोच विचार करता रहा तो he able to do, sorry he would not able who sorry he would not be able to do anything, वह कुछ भी करने के आ, कुछ भी नहीं कर सकता, ठीक है, या लाइक नहीं रहेगा, कुछ भी कह सकते हैं कि would not be able to do anything, यानी कि अगर वह और अत्यधिक सोचेगा, सोच विचार करेगा तो वह कुछ भी करने के लायक नहीं होगा। He might even blurt out his intention accidentally, करे कि वह अचानक से ब्लर्ट आउट बोल पड़ा, अचानक से वह बोल पड़ा, इंटेंसली एक्सीडेंटली मतलब अचानक से, ठीक है, अपने इंटेंशन को, अपने मन की तीव्र इच्छा जो थी वह बोल पड़ा क्या कि so he must take it tomorrow, कि इसलिए उसे अगले दिन उस वस्तु को जो वह घड़ी थी उसे चुरा लेना चाहिए। सपोज मान लो ही did not, उसने उस घड़ी को नहीं चुराया, मान लो वह उस घड़ी को नहीं चुरा सका, तब क्या होगा उसके साथ? तो देखिए फिर क्या करा है कि Sanku began thought, Sanku thoughts began, यानी शंकु सोचना प्रारंभ किया।
To linger over the thorny problem his life, कह कि जब शंकु सोचना प्रारंभ किया तो उसके जीवन की जो थोर्नी प्रॉब्लम थी, जो जटिल समस्याएं थी, जो थोर्नी प्रॉब्लम थी, जो जटिल समस्याएं थी, उसके लिंगर्ड होने लगी, उसके आसपास इकट्ठा होने लगी। क्लियर? तो वही करा है कि जब शंकु सोचना प्रारंभ किया तो उसके जीवन की जो थोर्नी प्रॉब्लम थी, जटिल समस्याएं थी, उसके इर्द गिर्द इकट्ठा होने लगी। इर्द गिर्द का मतलब है कि उसके मन में आने लगी। टुमारो कह रहा है कि कल would be the third day of the month, इस महीने का तीसरा दिन होगा। कल इस महीने का तीसरा दिन होगा। इन अनदर थ्री डेज, इन तीन दिनों में, he would get his pay thirteen rupees for thirteen days, उसे तेरह दिन का तेरह रुपया मिलेगा। यानी कि इन तीन दिनों में उसे तेरह दिन का तेरह रुपया मिलेगा। He had to pay four and a half for purchase at the store, करे कि वह पे करेगा, सबसे पहले चुकता करेगा चार रुपये और आधा रुपये, यानी कि साढ़े चार रुपये फॉर परचेज एट स्टोर, यानी कि एक दुकान पर। करे कि सबसे पहले तो उन पैसों में से वह साढ़े चार रुपया एक दुकान पर कुछ वस्तु खरीदा था, परचेज किया था, ठीक है, उसका चुकता करने के लिए देगा। There would be a balance of eight and a half rupees, तब उसके पास ठीक आठ रुपये और आधा रुपये बचेंगे, यानी कि साढ़े आठ रुपये बचेंगे। He had repaid, उसने केवल चुकता किया है ओनली फाइव, पाँच रुपये out of the ten rupees, कह कि दस में से पाँच रुपये उसने अभी तक चुकता कर दिया है। He had borrow from the fund, कह कि उसने फंड से उधार लिया था, फंड से उसने क्या किया था, उधार लिया था दस रुपये का, जिसमें से पाँच रुपये वह अब तक चुकता कर दिया है। अब उधार वह क्यों लिया था, तो देखिए आगे बतला रहा है कि प्रीवियस मंथ, प्रीवियस मतलब पिछले महीने, टू गो होम, घर जाने के लिए, for his mother's death anniversary, अपनी माँ की बरसी पर, यानी उसकी माँ की डेथ हो गई थी तो उसकी बरसी पर पिछले महीने घर जाने के लिए वह फंड से दस रुपया उधार लिया था, जिसमें से वह पाँच रुपये को रीपेड कर दिया था, चुकता कर दिया था, और उससे भी पाँच रुपये चुकते करने थे। वही करा इसीलिए कि नो, नहीं, he must pay the remaining five rupees, नहीं नहीं, मुझे तो पहले पाँच रुपये चुकता कर देने चाहिए बचे हुए, रिमेनिंग मतलब बचा हुआ, मुझे पहले बचे हुए पाँच रुपये चुकता कर देने चाहिए, विथ इंटरेस्ट एट सिक्स पैसे अ रुपी अ वीक, कह रहे कि एक सप्ताह का एक रुपये के हिसाब से छः पैसे ब्याज के रूप में मुझे उन पाँच रुपये को चुकता कर देना चाहिए। एट द टी शॉप, कह रहे चाय की दुकान पर, ही ओव्ड ओवर थ्री रुपीज, वह तीन रुपये का ऋणी था, फॉर टू वीक्स, दो सप्ताह से। चाय की दुकान पर वह Two rupees, sorry three rupees, यानी तीन रुपए का ऋणी था, वो भी कितने सप्ताह से, दो सप्ताह से। बिसाइड्स, इसके अतिरिक्त प्रीवियस एरियर्स अमाउंट, यदि आप पिछला उसका हिसाब किताब देखें तो two a rupee and a half, कह रहा है कि two a rupee and a half, यानी कि ढाई रुपये, सॉरी और डेढ़ रुपये ही ओब्ड, मतलब अगर पिछला हिसाब किताब देखा जाए तो डेढ़ रुपये और भी उसे देने थे, ठीक है, यानी तीन रुपये और डेढ़ रुपये साढ़े चार रुपये उसे वहाँ पर देने हैं। He owed, he owed six rupees, वह छः रुपये उधार लिया था टू अली, अली से, for supplying extra rice and beedi, कराए के एक्स्ट्रा राइस बीड़ी के लिए वह अली से छः रुपया उधार लिया हुआ था। And other odds and ends, और दूसरी ज़रूरती सामान के लिए वह अली से छः रुपया उधार लिया हुआ था। क्लियर। वही कराया कि वन मंथ हाउस रेंट, एक महीने का जो घर का किराया था वाज थ्री रुपीज, तीन रुपये था, यानी एक महीने का घर का किराया तीन रुपये था। In addition to these sums he taken small loans, कराया कि यदि इसमें जोड़ दिया जाए दी सम, इन सब चीज़ों को कि he had taken small loans, कि उसने छोटे छोटे कई उधार लिए थे, उसने छोटे छोटे कई उधार लिए थे, जैसे ट्वेल्व पैसे, बारह पैसे, ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव पैसे, पच्चीस पैसे एंड फिफ्टी पैसे और पचास पैसे, यानी कि ट्वेल्व पैसे, ट्वेंटी फाइव पैसे और पचास पैसे करके फ्रॉम सेवरल पीपुल, वह कई लोगों से छोटे छोटे उधार लिया हुआ था। And his wife had reminded, और उसकी पत्नी ने उसे याद दिलाया था, और उसकी पत्नी ने उसे याद दिलाया था टू डेज बिफोर, दो दिन पहले, यानी उसकी अभी पत्नी ने दो दिन पहले उसे याद दिलाया था कि about the one rupee paid, कि एक रुपया देना है, ठीक है, एक रुपये देना है पेड टू फिश वुमेन, यानी कि जो मछली बेचने महिला आती है उसको अभी एक रुपये देने हैं। शंकु मेंटली एडेड, शंकु मन में ही उन सभी अमाउंट को ऐड किया up to total amount that he needed, कि उसे कितने पैसों की, कितने रुपयों की आवश्यकता है। यानी शंकु ने उन सभी नीड को, अपने पैसों को जितना जितना वह उधार लिया था, रेडी था, उन सबको वह ऐड किया कि उसे कितने रुपयों की आवश्यकता है। ठीक है, आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा। आइए आगे देखते हैं। कह रहा है कि what he was going to get, what he was to get was just eight and half rupees. कह रहा है कि उसको केवल अब साढ़े आठ रुपए में क्या मिलने वाले थे, यानी कि वो तो उधार बहुत ज़्यादा है, लेकिन वो साढ़े आठ रुपये में क्या करेगा। जैसे what he owed was twenty two rupees thirteen paise, जबकि वह बाईस रुपये तेरह पैसे का ऋणी था, जबकि वह बाईस रुपये और तेरह पैसे का ऋणी था। He had other needs too, करे शंकु की दूसरी आवश्यकताएं भी थी। He had borrow three rupees from his wife, और तो और उसने अपनी पत्नी से तीन रुपये भी उधार लिया था। This was out of the sum, करे कि जो उधार था आउट ऑफ द सम, उस जोड़ में सा, उस रकम रकम में से था। She had slowly saved up now and then, करे कि जो धीरे धीरे इधर उधर से बचाकर इकट्ठा की थी, यानी कि उसकी पत्नी इधर उधर से बचाकर उस पैसे को क्या की थी, धीरे धीरे इकट्ठा की थी। Then in order to buy a waist chain for a younger child, करा कि ताकि वह उस छोटे बच्चे के लिए वेस्ट चेन बना सके, यानी कि कमर बांधने वाली जो जंजीर होती है जिसको कोधनी बोलते हैं, उसको बनवा सके। ही हैड एश्योर्ड हर, यानी शंकु उसे आश्वासन दिया। एश्योर्ड मतलब होता है आश्वासन दिया, प्रॉमिस करना, वादा करना। यानी शंकु ने अपनी पत्नी से वादा किया, उसे आश्वासन दिया था कि that he would buy it, कि that he would buy it, वह उसे चुक मतलब खरीद देगा out of his pay that month, इस मंथ की सैलरी जब उसे मिलेगी तो वह उसे खरीद कर दे देगा। नेक्स्ट देखिए, Sanku hearts beat uncontrollably fast, Sanku का हृदय अनियंत्रित होकर धड़कने लगा। थ्रू his heart beat, अपने हृदय की धड़कनों के मध्य में ही could hear, वह सुन सकता था। The harsh voice of the tea shop owner Kochunni, कह रहा है कि वह जो टी शॉप ऑनर था कोचुन्नी, यानी कि चाय के दुकान वाला जो चुन्नी था, उसके हर्ष वॉइस को, उसके तीखे स्वरों को वह सुन सकता था। अली हॉलो लाफ्टर, कह रहे कि अली के खोखली हंसी एंड वल्गर वर्ड्स, और बेहुदी गालियों को वह सुन सकता था। And irritating talk of Lonappan, और फंड के जो इंचार्ज लो, लोनप्पन था, who was in charge of the fund, कह रहे कि जो लोनप्पन जो फंड का इंचार्ज था उसके इरिटेट कर देने वाले बातों को, यानी क्रोधित बातचीत को वह आसान आराम से सुन सकता था अपने हृदय के धड़कनों के मध्य में। ही फेल्ट, उसने महसूस किया, that they वर, वे सभी ऑल सराउंडिंग हिम, उसे चारों तरफ से घेर रहे हैं। लाइक राउडी बॉयज, कह रहा है कि उन शरारती लड़कों की तरह आर्म्ड विथ स्टिक, जो अपने हाथ में स्टिक्स लिए रहते हैं, लाठियां लिए रहते हैं, gathering around the stray dog, कह रहा है कि एक स्ट्रे डॉग को, एक आवारा कुत्ते को चारों तरफ से घेर रहे होते हैं। ठीक उसी प्रकार शंकु को भी लगा कि जिनसे जिनसे वह ऋण लिया है, उधार लिया है, वे सभी उसे चारों तरफ से हाथ में स्टिक लेकर घेरे हुए खड़े हैं। ठीक है, फिर कह रहा है कि what horrible scene, कितना भयंकर दृश्य था, कितना भयानक दृश्य था। क्लियर। नेक्स्ट देखिए, finding it unbearable, finding it unbearable यानी असहनीय महसूस करते हुए Sanku turn over his stomach, कह रहा है कि शंकु अपने पेट के बल लेट गया, एंड थॉट और सोचा, I have no alternative, मेरे पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। I have no alternative, मेरे पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है, but to pick it up tomorrow, कह रहा कि कल उस घड़ी को उठाने के सिवाय मेरे पास कोई दूसरा विकल्प नहीं है। Will it not more fetch than twenty rupees, कह रहा है कि कम से कम आ, वो उस घड़ी की कीमत बीस रुपये तो होगी। Will fetch least twenty rupees, बीस रुपये तो होगी। इवन फिफ्टीन will do, चलो बीस नहीं तो पंद्रह तो होंगे ही। Fifteen plus eight and half, fifteen और साढ़े आठ रुपये, that is twenty three and a half rupees, साढ़े तेईस रुपये हो जाएगा। कह रहा है कि फिफ्टीन और साढ़े आठ रुपये जो थे, यानी कि पंद्रह और साढ़े आठ मिलाकर कितने हो जाएंगे, twenty three and half rupees, यानी कि साढ़े तेईस रुपये हो जाएंगे। फिर कह रहा है it will fetch more than fifteen, लेकिन उस घड़ी की जो कीमत है वह पंद्रह से तो ज़्यादा ही मिल जाएंगे। ठीक है, ही वुड बी एबल, वह एबल हो जाएगा टू पे his debts, अपने डेब्ट्स को, अपने ऋण को चुकता करने के एबल हो जाएगा। ठीक है, योग्य हो जाएगा। एंड लिव इन पीस, करे कि और शांति से अपना जीवन व्यतीत करेगा। यह शांतिपूर्वक रहने योग्य हो जाएगा, शांति से अपना जीवन व्यतीत करेगा। A life free from debts, एक ऐसा जीवन जो ऋण मुक्त हो, यानी कि वह एक ऐसा जीवन जिएगा जो क्या हो, ऋण मुक्त हो। With a feeling of relief, राहत महसूस करते हुए, फीलिंग ऑफ रिलीफ, राहत महसूस करते हुए, he drifted into a light sleep, वह गहरी नींद में सो गया। करे कि और राहत महसूस करते हुए शंकु गहरी नींद में सो गया। क्लियर, आई होप आपको इतना क्लियर हुआ होगा। ठीक है, आइए अब नेक्स्ट देखते हैं। देखिए कराए कि what are you still asleep, कह रहा है क्या तुम अभी तक सो रहे हो। ठीक है, यानी मॉर्निंग हो जाती है, सुबह हो जाती है, तो ये कह रहा है कि what are you still asleep, तुम अभी तक सो रहे हो। संकूस वाइफ सैड जेंटली, कह रहा है कि शंकु की पत्नी ने धीरे से शेकिंग ही शोल्डर, उसका कंधा हिलाते हुए पूछती है कि क्या तुम अभी तक सो रहे हो। शेकिंग, शेकिंग मतलब होता है हिलाना।
It is long after sunrise, करे सूर्य को उदय हुए एक लंबा समय हो चुका है। Sanku raised his head at once, Sanku जल्दी से अपने सिर को ऊपर उठाया, his head सिर को रेज्ड किया, ऊपर उठाया। His wife picked up the younger child, उसकी पत्नी ने यंगर चाइल्ड उस छोटे बच्चे को गोद में उठा लिया, who was crawling up to her, जो उसकी तरफ रेंगते हुए आ रहा था। यानी कि शंकु की पत्नी ने उस बच्चे को गोद में उठा लिया, छोटे बच्चे को गोद में उठा लिया जो उसकी तरफ रेंगते हुए आ रहा था। ठीक है। एंड आस्क्ड शंकु, और शंकु से पूछा, don't you have to go to work today, क्या तुम्हें आज कार्य पर नहीं जाना है, क्या तुम्हें आज काम पर वर्क काम पर नहीं जाना है। ओ यस, अरे हाँ, he said, उसने कहा, and got out of bed, और बिस्तर से खड़ा हो गया। नेक्स्ट करा बेटा कि he stepped down into the courtyard in a hurry, करे कि वह जल्दी से नीचे कोर्टयार्ड में, नीचे आंगन में उतरा, वाचिंग द गोल्डन रेज, करे सुबह के सुनहरी किरणों को देखते हुए, द मॉर्निंग सन, करे कि सुबह की जो सुनहरी किरणें थी उनको देखते हुए वह नीचे जल्दी से आंगन में उतरा। पर्सिंग, जो भेद रही थी, द लस बम्बू फोलिक, जो बांस के हरे भरे झुरमुटों को भेद रहे थे। ठीक है, लस बम्बू फोलिक मतलब बांस के हरे भरे झुरमुट, उन सबको भेद रही थी। ऑन the eastern, कह कि जो पूर्व दिशा से आ रही थी, यानी कि पूर्व दिशा की ओर बांस के जो आ, हरे भरे झुरमुट थे उनको वह भेद रही थी। And brighten brightening the old palm leaf, और पुराने जो ताड़ के पत्ते थे, सॉरी ताड़ के पत्तों से बना हुआ जो पुराना छत था, ठीक है, उसको ब्राइटनिंग कर रही थी, उसको चमका रही थी, सॉरी, ठीक है, उसको चमका रही थी, ब्राइटनिंग कर रही थी, यानी कि चमका रही थी। ठीक है, इसके बाद करा है कि he washed he washed his face, उसने अपने फेस को धोया, चेहरे को धोया, एंड हैंड्स एज वेल, सदैव की तरह, रोज की तरह, यानी उसने रोज की भांति अपने हाथ मुंह धोए। Put on his working clothes, अपने काम करने वाले कपड़े को पहना, and was about to leave for his factory, और अपने फैक्ट्री को लीव करने वाला था, जाने ही वाला था। When his wife asked, तब उसकी पत्नी ने उससे कहा, यानी कि वह अपने फैक्ट्री को जाने ही वाला था तो उसकी पत्नी ने उससे कहा, लिसन, सुनो, लिसन, सुनो, you must buy some ointment for the child, तुम अवश्य ही इस बच्चे के लिए एक मरहम लेते आना, तुम अवश्य ही इस बच्चे के लिए एक ऑइंटमेंट लेते आना, एक मरहम लेते आना, ठीक है। She threw commanding look at him, यानी उसकी पत्नी उसकी तरफ आदेशात्मक दृष्टि डाली, उसकी पत्नी ने उसकी तरफ आदेशात्मक दृष्टि डालते हुए कहती हैं कि तुम अवश्य ही इस बच्चे के लिए एक मरहम लेते आना, ठीक है। शंकु फेल्ट दैट, शंकु महसूस किया, शंकु ने महसूस किया कि each of the sore, each of the sore on the child's festering body, करे कि उस बच्चे के पूरे शरीर पर, जो फास्टिंग बॉडी थी, जो खुरदुरा शरीर था, पूरे शरीर पर जो सोर थी, जो फोड़े फुंसियाँ थी, वाज स्टेयरिंग, वह उसे घूर रही थी। इन अ ग्रिवेसम वे, करे कि उसे भयंकर दृष्टि से घूर रही थी, ठीक है, या ग्रिवेसम मतलब कह सकते हैं कि भयानक तरीके से घूर रही थी। A moment passed in silence, करे कि खामोशी में एक पल बीत गया, ठीक है। इसको मैं फिर से बता देता हूं, आप थोड़ा सा ध्यान से सुन लीजिए। शंकु फेल्ट दैट, शंकु ने महसूस किया, शंकु ने महसूस किया कि that each of the sore on the child's festering body, कि शरीर की हर जो, अ, सोर थी, जो फोड़े फुंसी थी, ठीक है, फास्टिंग बॉडी यानी शरीर पर जितने भी पकती हुई फोड़े फुंसी थी, was staring at him gruesome way, Shanku की तरफ भयानक तरह से स्टे कर रही थी, घूर रही थी। A moment passed in silent, यानी खामोशी में एक पल बीत गया। बात क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, देख कह रहा है कि what sort of ointment, Shanku पूछता है, Shanku asked like a fool, Shanku मूर्ख बनते हुए पूछता है व्हाट सॉर्ट ऑफ ऑइंटमेंट, किस प्रकार का मरहम। Ointment for the sore continue the wife, उसकी पत्नी आगे बोली कि ऑइंटमेंट फॉर द सोर्स यानी, अ, फोड़े फुंसियों के लिए मरहम। यू मीन, तुम्हारा मतलब है you have not seen the sores all over the child's body, कि पूरे बच्चे के पूरे शरीर पर आपको फोड़े फुंसियाँ नहीं दिख रही हैं। यस, हाँ। हाउ मेनी पैसे वर्थ ऑफ ऑइंटमेंट, यानी शंकु ने कहा कि हाँ, और वह पूछता है कि कितने का आएगा, वो जो मरहम है वह कितने का आएगा, तो उसकी पत्नी उत्तर देती है कि एटलीस्ट थर्टीन पैसे वर्थ, कम से कम तेरह पैसे का। We must apply it for three days at least, कराए कि कम से कम हम उसे तीन दिनों तक बच्चे के शरीर पर लगाएंगे। हम्म, Shanku began to walk with bent head, यानी शंकु सिर झुकाकर हाँ में मतलब कि अपना सिर हिलाया और आगे बढ़ गया। प्लीज, कृपया। She called out in a soft, वह बहुत धीमी आवाज़ में बोली कृपया। शंकु लुक्ड बैक, शंकु पीछे देखा। शी स्पोक जेंटली, वह धीरे से बोली।
Please bring two ripe bananas, कृपया दो पके हुए केले लेते आना। When you come back in the evening, जब आप शाम को वापस आओगे तो कृपया दो पके हुए केले लेते आना। The baby starts crying at night, यह बच्चा रात में रोना प्रारंभ कर देता है। यह बच्चा रात में रोना प्रारंभ कर देता है या रोने लगता है। And I have no milk to give him, और उसे देने के लिए मेरे पास दूध नहीं है। कह रहा है कि यह बच्चा रात में रोने लगता है और उसे देने के लिए मेरे पास कोई दूध नहीं है, अगर ये केला होगा तो मैं उसे खिला दूंगी। She stood there pulling up her blouse, करे कि वह वहाँ विथ हर लेफ्ट हैंड, अपने बाएं हाथ से अपना ब्लाउज ऊपर खींचती हुई खड़ी थी। पुलिंग अप, ऊपर खींचती हुई, ब्लाउज मतलब ब्लाउज, ठीक है। देन शंकु, तब शंकु ने नोटिस, ध्यान दिया, हर बेली बल्गिंग आउट, कि उसके पेट में थोड़ा सा बल्गिंग हुआ है, उभार हुआ है। Was yet another burden, another burden on the way, क्या एक और बर्डन चला रहा है, एक और बोझ चला रहा है। शंकु वाज स्टन्ड, शंकु स्तब्ध रह गया, शंकु स्तब्ध रह गया। वो कहता है कि क्या एक और बोझ चला रहा है, यानी कि उसकी पत्नी क्या थी, प्रेग्नेंट थी। ही कर्स हिमसेल्फ, वह अपने आप को कोसा। एंड विथ डीप साई, और गहरी आह भरते हुए he resume his walk to the factory, वह पुनः फैक्ट्री की ओर चल देता है। लिसन, सुनो, डू नॉट फॉरगेट, भूलना नहीं, द वाइफ रिमाइंडेड हिम, उसकी पत्नी ने उसे याद दिलाया, सुनो भूलना नहीं। Sanku nodded his head and walked, Sanku सिर झुकाए, सिर झुकाए हुए मतलब चलते हुए हाँ में सिर हिला दिया। नोडेड मतलब होता है हाँ में सिर हिलाना। इस वक्त करा है एट वन ओ क्लॉक, एक बजे इंटरवल, यानी कि जब इंटरवल होता है तो एक बजे घंटी लगी, ठीक है, एक बजे बेल लगी, घंटी लगी इंटरवल के लिए। Everyone rushed homes and hotels और टी शॉप, प्रत्येक व्यक्ति रश दौड़ा इन हेस्ट जल्दी में, टू होम्स घरों की ओर, होटलों की ओर, टी शॉप कराए के और चाय के दुकान की ओर। फॉर लंच, किस लिए, दोपहर के भोजन के लिए। Sanku was only one who did not go anywhere, Sanku वहां केवल एक ऐसा व्यक्ति था जो कहीं नहीं गया। He stood leaning against a pillar in a corner west of the office. कह रहा कि स्टूड वह खड़ा था, लीनिंग के सहारे, अगेंस्ट अ पिलर एक खंभे के सहारे, इन कॉर्नर कोने में, on the west side of office यानी उस दफ्तर के पश्चिमी साइड में, पश्चिमी दिशा में एक खंभे के सहारे शंकु खड़ा था।
फिर बेटा कह रहा है कि ही हार्ट वाज क्लाउडेड, उसका जो हृदय था वह क्लाउडेड था, यानी भरा पड़ा था, ठीक है, फटा जा रहा था कह सकते हैं, ठीक है, उसका हृदय फटा जा रहा था। एंड बस्टिंग, सॉरी बस्टिंग मतलब होता है फटना, समझ गए। वही करा है कि जो क्लाउडेड मतलब होता है जैसे बादल, तो घबरा रहा था, वह घबरा रहा था और उसका जो हृदय है फटा जा रहा था विथ इम्पेशेंट, ठीक है, इम्पेशेंट मतलब अधैर्यता से, अधैर्यता से उसका हृदय फटा जा रहा था। यहाँ तक आई होप आप सबको क्लियर होगा, ठीक है। तो यदि ये वीडियो थोड़ा बड़ी हो रही है तो हम इसी पर रोक दे रहे हैं। तो फर्स्ट जब सेकंड चैप्टर है हम उसको आगे आ, सेकंड पार्ट है उसको अपलोड कर देंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसे लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और दूसरे लोगों में भी शेयर करिए, ठीक है। सब्सक्राइब करेंगे तो आपको जो वीडियो का नोटिफिकेशन है वो सबसे पहले आपको मिल जाएगा। Thanks for watching.
I want to throw this door wide open.